अरे पिट-पिट, तुम कहां हो? कहां चिपे हो पिट-पिट? अरे मैं यहीं तो था, फिर भी तुम मुझे देखना पाए हाँ, क्यो? ये मेरा हरा रंग, जब मैं चाहूं अपने आपको दुश्मन से बचा सकता हूँ इस प्रकार हरियाली में एकाकार होकर कमाल है? ये कमाल कुदरत का है क्यासे? प्रकृती में प्रानियों और जीव जन्तू को पर्यावरन के साथ अनुकूलन बनाए रखने के लिए कुछ शारीरिक लक्षन प्रदान किये हैं पर क्यो? इन लक्षनों से वे अपने आपको शत्रू से बचाये रखते हैं उसे रूपा दे सकते हैं मौसम से जूज सकते हैं और अपने साथ लोगो आतशक भी करते हैं ये शारीरिक लक्षन सब एक से होते हैं क्या? नहीं, अनुकूलन, अर्थार्थ, एडाप्टिशन के कई प्रकार है जैसे सुरक्षा के लिए शरीर कवच, बाल या पंक आदी कुछ प्राणी मिमिक्री या ढों करने की संता रखते हैं और कुछ मेरे जैसे सुरक्षात्मक रंग आयूजन यानि प्रोटक्टिव कलरेशन का सहारा लेते हैं पर कुछ प्राणी समय समय पर गायब क्यों हो जाते हैं? इससे माइग्रेशन कहते हैं प्राणी और पक्षी भोजन की कुछ में और मौसं की तीवरता से बचने के लिए अत्वा, प्रजनन या ब्रीडिंग के लिए माइग्रेशन करके सुदूर प्रदेशों में जाते हैं और तुम क्या करसे हो पिट-पिट? मेरा अंदाज निराला है हम गाड निद्रा यानि हाइबर नेशन में चले जाते हैं इससे शरीर का तापमान पर्यावरन के अनुरूप और भोजन की आवशक्ता नहीवत रह जाती है जैसे साप, रीच और मेर तुम कहाँ चले पिट-पिट? हाइबर नेशन में अनुकुलन है तो जीवन है